विश्व प्रसिद्द चारधाम यात्रा का आगाज हो गया है उतराखन सरकार हर बार की तरह इस बार भी चारधाम यात्रा को सुगम और सुरक्षित बनाने के लिए हसंभव प्रयास कर रही है वहीं इस बार तीर्थ यात्रियों को यात्रा मार्क पर पहले से बहतरिन स्वास्त सेवाई मिलेगी जिसका जायदा स्वास्त सचिफ डॉक्टर आर राजेश कुमान ने लिया चार धाम यात्रा को लेकर प्रदेश और सरकार ने यात्रियों की सुबिधाओं के लिए हर तरहा की चाक्च बंद विवस्था की है वही तीर्थ यात्रियों के स्वास्थ की कमान खुद मुख्मंत्री पुषकर सिंग धामी और स्वास्थ मंत्री डॉक्टर धन्ज सिंग रावत में समाल रखी है मंत्री के निर्देश पर यात्रियों की सुविधाओं का जाइजा लेने पहुते स्वास्थ सचिव डॉक्टर आर राजेश कुमार ने केदारनाध धाम तक की पैदल यात्रा का जगा-जगा स्वास्थ एकाईयों का निरिक्षन किया वहें इसके पहले उन्होंने दुद्र प्रयाक पहुँचकर भी छोड़ी, चिरवासा, जंगल चटी वाराम वाराता का चिकित सा इकाईयों का दौरा किया और केंद्रों में विवस्थाओं को देखकर स्वास्थ कर्मियों को विशेश निर्देश भी दिये मध्यप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपे दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे सियम लाडली बहना.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक मिशलेश हम करते हैं सट्यका अनुवेशा दखल नीउस आपके हख में आप देख रहे हैं दखल नीउस